बालों के झड़ने से परेशान हैं, बालों को काला, घना और लंबा करना चाहते हैं। आज आपके लिए एक ऐसा बालों का वीडियो लेकर आई हूँ दोस्तों, जो कि आपके बालों के झड़ने को तुरंत ही रोक देगा। बालों में घनापन आएगा और बालों में आएगा कालापन। सबसे पहले इस रेमेडी के लिए दोस्तों मैं इस्तेमाल कर रही हूँ यहाँ पर ग्रीन टी का। आप किसी भी कंपनी की ग्रीन टी ले सकते हैं। जितनी ज़्यादा हमारी सेहत के लिए फ़ायदेमंद है, उससे कई गुना ज़्यादा हमारे स्किन और बालों के लिए फ़ायदेमंद है। हमारी स्किन को सॉफ्ट बनाती है, स्किन को मॉइस्चराइज करती है, उसी तरह से हमारे स्कैल्प को हेल्दी बनाती है। एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होती है ग्रीन टी। हमारे स्कैल्प में यदि किसी भी तरह का इन्फेक्शन है तो उस इन्फेक्शन को ख़त्म करती है ग्रीन टी। हमारे स्कैल्प को हाइड्रेट करती है, ड्राइनेस, सूखेपन की समस्या को दूर करती है ग्रीन टी। भरपूर मात्रा में इसमें विटामिन ई होता है। विटामिन ई होने के कारण ये हमारे बालों के लिए और हमारे त्वचा के लिए, दोनों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। बालों से जुड़ी हुई बहुत सी परेशानियाँ दूर होती हैं, चाहे डैंड्रफ, रूसी की समस्या हो उसे भी दूर करती है। दूसरी चीज़ आज जो ग्रीन टी के साथ लेने वाली हूँ दोस्तों, वो है एलोवेरा। एलोवेरा, ग्वार पाठा, कई नामों से इसे जाना जाता है। एलोवेरा को काटने के बाद दोस्तों आपको इसे थोड़ी देर खड़ा करके रखना है। पानी में डुबा कर रखें या किसी भी जगह से आप टिका कर इसे रख दें। इसके अंदर जो येलो सब्सटेंस होता ना, वो काफ़ी एलर्जिक रिएक्शन देता है। देखिए ये जो येलो सब्सटेंस निकल रहा है ना, उसे पूरा निकल जाने दीजिए, 10-15 मिनट कहीं भी टिका कर रख दें। धो लीजिए, पोंछ लीजिए, उसके बाद ही एलोवेरा का इस्तेमाल करें। एलोवेरा में भरपूर मात्रा में विटामिन सी होता है, विटामिन ई होता है। ये हमारे बालों से जुड़ी हुई सारी समस्याओं को दूर करता है। बालों के लिए वो सभी न्यूट्रिशन होते हैं एलोवेरा में दोस्तों, जो कि बालों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। डैंड्रफ की समस्या दूर होती है। एलोवेरा हेयर लॉस को कंट्रोल करके बालों में एक नेचुरल शाइन ऐड करता है। वैसे तो एलोवेरा का जो ऊपर का छिलका है, जिसे मैं रिमूव कर रही हूँ, आप चाहें तो इसका इस्तेमाल छिलके सहित भी कर सकते हैं या केवल जेल निकाल कर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एलोवेरा के छिलके में भी ढेर सारे विटामिन और मिनरल होते हैं, इसलिए एलोवेरा की स्किन निकालें या बिना निकाले भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दोनों ही तरीके अच्छे हैं। एलोवेरा एक ऐसा मेडिसिनल प्लांट है दोस्तों, एक ऐसी औषधि है जो ज़्यादातर सभी तरह के बालों पर वर्क करती है। हेयर फॉल को कंट्रोल करता है एलोवेरा, बालों में घनापन लाता है, बालों की लंबाई को दुगनी तेजी से बढ़ाता है। साथ ही साथ इसका इस्तेमाल पुराने समय से ही किया आता जा रहा है। बहुत सी दवाइयों को बनाने में, आयुर्वेदिक मेडिसिन को बनाने में एलोवेरा का इस्तेमाल किया जाता है। चाहे जोड़ों का दर्द है दोस्तों, घुटनों के दर्द के लिए भी आप एलोवेरा के एक पत्ती को इस तरह से छील लें, इसका जेल निकालकर हल्दी के साथ गर्म करके लगा लें। आपका पुराना से पुराना जॉइंट पेन, घुटनों का दर्द एलोवेरा जेल लगाने से ठीक हो जाता है। हल्दी के साथ लगाएं।
परंतु आज हम बात कर रहे हैं बालों के लिए। तो यहाँ पर मैंने कुछ जेल निकाल लिया है। यदि आपने ज़्यादा जेल निकाला है तो इसे फ्रीज में रख दें ताकि अगली बार जब आप इस रेमेडी का इस्तेमाल करें तो इसी एलोवेरा जेल का इस्तेमाल करें। ये 100 परसेंट प्योर है, इसमें किसी भी तरह का कोई केमिकल नहीं है जो आपके बालों को नुकसान करे। ये 100 परसेंट वर्क करने वाला जेल है दोस्तों। जितना हो सके केमिकल की चीज़ों से बच कर रहें। बाज़ार वाले एलोवेरा जेल का इस्तेमाल खासकर बालों के लिए तो बिल्कुल भी ना करें। इसीलिए तो हेयर फॉल होता है दोस्तों। हम लोग केमिकल की चीज़ों का बालों पर इस्तेमाल करते हैं। बहुत ज़्यादा शैम्पू, बहुत ज़्यादा कंडीशनर का इस्तेमाल बालों पर बिल्कुल भी ना करें। यही केमिकल हमारे बालों की जड़ों को ख़राब करते हैं। अब आपको क्या करना है, आप चाहें तो पूरे एलोवेरा जेल को एक साथ ब्लेंड करके रख सकते हैं या कुछ आप सिर्फ जेल निकाल कर भी स्टोर करके रख सकते हैं। ज़्यादा दिन का नहीं, चार पाँच दिन का, अगर ज़्यादा निकल गया है तो। मैंने एलोवेरा जेल को ब्लेंड कर लिया है, आप चाहें तो छान लें या फिर जितनी ज़रूरत है उतना छाने, बाकी का ऐसे ही रखे रहने दें। आप फिर तीन चार दिन बाद जब यूज़ करेंगे तो वापस आप इसे छान कर इस्तेमाल कर सकते हैं। दो तरह से आप इस एलोवेरा जेल को लगा सकते हैं। एक ग्रीन टी मिलाकर, अगर ग्रीन टी नहीं है तो आप कॉफ़ी मिलाकर भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। चाहे तो ग्रीन टी लें, चाहे तो कॉफ़ी, मैं दोनों का ही एप्लीकेशन आपको बताऊंगी, कॉफ़ी वाला भी बताऊंगी, ग्रीन टी वाला भी। एक शैशे मैंने ग्रीन टी का लिया है दोस्तों, बहुत फ़ायदेमंद होती है ग्रीन टी, इसलिए आज मैंने इस्तेमाल किया है। आपके बालों की जड़ें स्ट्रांग होंगी इस हेयर जेल को लगाने से। ये है शुद्ध एलोवेरा जेल जिसमें कोई भी तरह का प्रिजर्वेटिव, खुशबू या कोई रंग कलर नहीं है। अभी जितना मुझे बालों की जड़ों पर, बालों की लंबाई पर लगाना है उतने में ही मैंने ग्रीन टी मिलाया है। बाकी कांच की बॉटल को मैं फ्रीज में रख रही हूँ। आप सप्ताह में दो बार भी एलोवेरा जेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। वीक में दो बार टाइम नहीं है लगाने का आपको, तो वीक में एक बार तो कैसे भी ज़रूर लगाएं। बालों को इतना अच्छा नरिशमेंट मिलेगा, आपके हेयर सेल में, आपके स्कैल्प में मेलेनिन के प्रोडक्शन को बूस्ट करता है एलोवेरा ग्रीन टी, जिससे बाल हमारे जल्दी सफ़ेद नहीं होते। प्री मैच्योर ग्रे हेयर की समस्या दूर होगी। दोस्तों एक कमेंट जरूर कर दीजिएगा कि आप मेरे इस वीडियो को दुनिया की किस जगह से बैठकर देख रहे हैं, ताकि अगले वीडियो में मैं आपका नाम ले सकूं, आपकी जगह का नाम ले सकूं और आपको thanks बोल सकूं। दोस्तों इसके पहले मंजू अग्रवाल जी ने मुझे कमेंट किया है, thank you Manju Agarwal ji. और साथ ही साथ दोस्तों कोल्हापुर से स्वाति जी को बहुत बहुत thanks. और ये इस बीच मैंने जेल को छान लिया है, थोड़ा मोटे तार वाली छन्नी का आज मैंने इस्तेमाल किया है। थोड़ा सा गाढ़ा गाढ़ा जेल निकलेगा ना तो भी बहुत फ़ायदेमंद है। देख सकते हैं कुछ एलोवेरा के छिलके थे एक दो जो छन्नी के ऊपर आ गए हैं और अब आपको इसे लगाना है। दोस्तों ये 100% प्योर है जिसका इस्तेमाल सभी एज ग्रुप वाले कर सकते हैं। आपकी उम्र कम है तब भी आप इस हेयर पैक को वीक में एक बार ज़रूर लगाएं ताकि आपके बाल शुरू से हेल्दी रहें, लंबे समय तक आपके बालों में घनापन और कालापन रहे। जिनके बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं वे सप्ताह में दो बार भी लगा सकते हैं।
पहला तरीका मैंने आपको ग्रीन टी के साथ बताया है, दूसरा तरीका है आप कॉफ़ी मिलाकर भी लगा सकते हैं या दोनों चीज़ भी लगा सकते हैं। जब भी मेरी बेटी कॉफ़ी के साथ इसका इस्तेमाल करती है, बहुत ही बढ़िया रिजल्ट मिलता है दोस्तों। कॉफ़ी के अंदर जो कैफीन होता है ना, वो हेयर लॉस को कंट्रोल करता है। कई बार हम वीक में दो बार नहीं लगा पाते तो आप एक बार में भी ग्रीन टी के साथ भी कॉफ़ी को मिक्स कर सकते हैं बालों को सुंदर सा कलर देने के लिए। जो आप लोग ब्यूटी पार्लर जाकर बालों में बरगंडी कलर कराते हैं, आजकल तो बहुत अच्छे से कलर चले हैं, कराते हैं, कितना केमिकल होता है, क्यों ना हम नेचुरल तरीके से अपने बालों को एक सुंदर सा कलर भी दे दें। कॉफ़ी हमारे हेयर लॉस को कंट्रोल करने के साथ ही साथ एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होती है, हमारे स्कैल्प को हेल्दी बनाती है, इन्फेक्शन को दूर करती है और साथ ही साथ हमारे बालों में एक नेचुरल चमक लेकर आती है। जो शाइन आप लोग चाहते हैं ना, बिल्कुल वही शाइन आपके बालों में आएगी। इस हेयर जेल को पूरे बालों की जड़ों पर लगाना है, जो बच जाए उसे आप पूरी लंबाई पर भी लगाएं। कम से कम 20 मिनट या आधे घंटे आपको ज़रूर रखना है ताकि आपके हेयर सेल को इतना अच्छा पोषण मिल सके। कमज़ोर बालों को रिपेयर करेगा ये हेयर पैक, ये हेयर जेल दोस्तों, नए बालों को उगाने में मदद करेगा, गंजेपन की समस्या को भी दूर करेगा। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें, आपके बालों को, आपके स्कैल्प को हाइड्रेट करेगा, जिससे सूखेपन की समस्या दूर होगी। एक नेचुरल हेयर कंडीशनर की तरह काम करता है एलोवेरा। तो इस तरह से पूरी लंबाई पर लगाएं, चाहे तो कोई शॉवर कैप पहन ले या ऐसे ही बालों को आप बांध लें, आधे घंटे तो करीब करीब रखें। इसके बाद हेयर वॉश करें तो शैम्पू का इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें। एलोवेरा आपके बालों के टेक्सचर को इम्प्रूव करेगा, बालों में वॉल्यूम ऐड करेगा। वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा दोस्तों, और रेमेडी को ट्राई करें।